हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप ठीक होंगे। सो, आज हम डिस्कस करेंगे ADVANTAGE AND DISADVANTAGE OF OPTICAL COMPARATORS। Because हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में Optical comparator और मैकेनिकल Optical comparator डिस्कस कर लिया था। सो I hope कि आपने वो वीडियो देख लिए होंगे। तो आइए आज जान लेते हैं कि इसके लाभ और हानियाँ क्या-क्या होती हैं। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है Anjali Sharma और आप हैं हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल Education Candle पर। आइए शुरू करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसके लाभ से, यानी कि हमारे ऑप्टिकल कंपैरेटर्स की क्या-क्या एडवांटेज होते हैं सबसे पहले ये जान लेते हैं। इनका आवर्धन बहुत अधिक होता है, यानी कि इनसे जो मैग्निफिकेशन है वो आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। इन इंस्ट्रूमेंट में गतिशील अंग कम होने के कारण, घर्षण से घिसाव ना होने के कारण मापन में उच्च यथार्थता यानी कि हाई एक्यूरेसी बनी रहती है। जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे जो ऑप्टिकल कंपैरेटर्स होते हैं इनमें मूविंग पार्ट्स जो हैं वो कम यूज़ होते हैं, और मूविंग पार्ट कम यूज़ होंगे तो इसकी वजह से इनमें फ्रिक्शन भी कम यूज़ होगा और फ्रिक्शन की वजह से जो वियर होते हैं हमारे वो भी कम हो जाते हैं। तो इसीलिए इनसे हम जो मेजरमेंट के लिए हाई एक्यूरेसी होती है वो मिल सकती है हमें। इसका जो थर्ड वन एडवांटेज है वो ये है कि इनसे पैमाने के संदर्भ रेखा पर ले जाने की सुविधा के कारण पैरेलैक्स एरर नहीं होता, यानी कि इसमें हम जो स्केल होता है उसको रेफरेंस लाइन पर ले जा सकते हैं, इसकी वजह से इसमें जो पैरेलैक्स एरर है वो नहीं आते। सो ये होते हैं हमारे ऑप्टिकल कंपैरेटर्स के एडवांटेज। आइए अब इसके डिसएडवांटेज के बारे में जान लेते हैं। उच्च आवर्धन स्रोत, ट्रांसफार्मर की गर्मी आदि के कारण मापन त्रुटिपूर्ण हो सकता है, यानी कि हाई मैग्निफिकेशन है, सोर्स है हमारे पास, ट्रांसफार्मर की गर्मी है, तो इन सब की वजह से जो मेजरमेंट में एरर है वो आ सकती है। तो ये इसका एक एडवांटेज है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि ये आकार में बड़ा होने के कारण पोर्टेबल नहीं है, यानी कि क्योंकि इसका जो अरेंजमेंट है वो थोड़ा बड़ा होता है, इसीलिए इसे हम एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा पाते, तो ये पोर्टेबल नहीं है। और क्योंकि ये बड़ा है तो इसका जो रे, अ, मूल्य है यानी कि जो प्राइस है वो भी अधिक होता है। पैमाने को पर्दे पर प्रोजेक्ट करने के लिए किसी डार्क रूम की आवश्यकता होती है। जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे जो ऑप्टिकल कंपैरेटर्स होते हैं इसमें हम स्केल को पर्दे पर प्रोजेक्ट करते हैं और उसके बाद जो रीडिंग्स होती हैं हमारी वो हमें पता चलती हैं। तो क्योंकि हमें पर्दे पर जो हमारा पैमाना है यानी कि स्केल है उसको प्रोजेक्ट करना है, तो उसके लिए हमें एक डार्क रूम की भी ज़रूरत पड़ती है। तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज हो जाता है क्योंकि हम इसे यूज़ कर सकते हैं डार्क रूम में, क्योंकि हमें वहाँ पर उसका प्रतिबिंब चाहिए हमारे स्केल का।
लास्ट इसका जो डिसएडवांटेज है वो ये है कि आई पीस से लगातार प्रेक्षण लेना सुविधाजनक नहीं होता। हम अगर अपनी आई पीस से लगातार जो उसका ऑब्जर्वेशन है वो करते रहेंगे तो उससे हमें प्रॉब्लम होती है, यानी कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम अपनी आँख से लगातार कुछ ना कुछ देखते रहें, तो उससे हमें प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसीलिए वो भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा सुविधाजनक नहीं होता, तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। तो ये होते हैं हमारे Optical comparator के एडवांटेज और डिसएडवांटेज। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, thank you so much.